वारण सी में कड़ी सुरक्षा ववस्था के बीच ग्यानवापी मस्जिद में शुकरवार कुछ शान्तिपूर तरीके से जुम्बे की नमाज को पूरा किया गया नमाज अदा करने के बाद सभी नमाजी ग्यानवापी मस्जित ने बाहर रिक ले ग्यानवापी में नमाजियों के पुराने रिकॉर्ड इस बार टूट गए है बता दें कि जुमे के दिन दो हजार के करीम नमाजियों की संख्या ग्यानवापी मस्जिद में नमाज अदा करने पहुची नमाज के बात करीब 45 मिनट तकरीर चली तकरीर में मुलक में अमन और भाईचारे का संदेश दिया गया वहीं ग्यानवापी तहकाने पर आये फैसले पर तकरीर में कोई चर्चा दहीं हुई तकरीर के दोरान देश के लोकतंत पर चर्चा हुई इशारे में कहा गया कि देश में लोकतंतर कमजोर हो रहा है जुम्मे की नमाज को लेकर ग्यानवापी नमाजियों से पूरी तरह भरी बड़ी थी ऐसे में नमाजियों को काशी विशनात धाम के गेड नमबर चार तक रोका गया पुलिस प्रशासंद्वारा लोगों से ये बोलकर रोका गया कि अंदर बहुत जादा लोगों की भीड हो गई है लोगों से कहा गया कि शहर क्यान मस्जितों में नमाज अदा करें बता दे कि ग्यानवापी में हिंदु पक्ष की ओर से पूजा शुरू होने के बाद जुम्मे के दिन नमाज के लिए भारी संख्या में नमाजी ग्यानवापी पहुचे थे वही अंजुमन इंतिजामिया मस्जाजित कमीटी के ज्वाइन सेकेटरी यासिन ने शांती बनाए रखने की अपील भी की आजपास के शेत्रों में प्लूस द्रोन से निग्रानी भी की जा रही है वही ग्यानवापी में पूजा शुरू होने के बाद अंजुमन इंतिजामिया मस्जाजित कमीटी द्वारा बना रस्पंद का एलान किया गया बंदी के एलान के बाद नमाज शुरू होने से पहले ही भारी संख्या में नमाजी ग्यानवापी पहुशे नमाजियों की संख्या के देखते हुए प्रशासन भी सकते में पढ़ गया संख्या को देखते हुए प्रशासन ने चौक सी भी बढ़ा दी जुम्मे की नमाज के मद्धे नज़र प्रशासंक्योर से सुरक्षा व्यवस्ता के पुक्त अंतजाम किये गए बतादे की नमाज अदा करने जाते वक्त अंजुमन इंतजामिया मजासित कमेटी के जुएन सेकेटरी मुहम्मद यासीन शांती बनाये रखने को लेकर अपील की उन्होंने का कि हमें कोई नाराज़की नहीं है ग्यान बापी मस्जित और आजपास के शेत्रों में भारी पुलिस बलतेनात किये गए हैं ड्रोन से पूरे शेत्र पर भी नज़र रखी जा रही है वीडियो डैस अंबीटी ऑनलाइन